ओम वंदे गौ मातरम् मित्रों, ब्रह्मलीन_संतश्री_डोंगरेजीमहाराज द्वारा रचित श्रीमद्भागवतरहस्य का हम पठन कर रहे हैं। मित्रों, हम प्रथम स्कंध में प्रवेश कर चुके हैं। हमने अभी तक जो देखा है कि ईश्वर का सत्य स्वरूप क्या है, उनकी स्तुति और उनको पाने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए, सब जगह ईश्वर का दर्शन करने के क्या लाभ होते हैं, और व्यास जी को इतने सारे ग्रंथ लिखने के बाद भी मन में अजीब सी व्यग्रता थी, उनको शांति नहीं मिल रही थी। तो उनको शांति कैसे मिले, उसके लिए ईश्वर नारद जी को प्रेरणा करते हैं और नारद जी से उनकी भेंट होती है, व्यास जी की भेंट होती है। अब व्यास जी को प्रेरणा देने के लिए कि भाई उन्होंने आपको क्या करना चाहिए, भागवत ग्रंथ की रचना कैसे करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए, उसके लिए नारद जी अपना ही दृष्टांत उनको दे रहे हैं। अब कई बार आप लोग प्रश्न करते हो कि दीदी आप हर जगह अपनी ही बात क्यों करते हो। मित्रों, एक बात समझ लीजिए, जब हम किसी को कुछ बताते हैं ना, तो यदि हम अपना दृष्टांत दे सकें तो हम उस विश्वास से उस बात को प्रस्तुत कर सकते हैं जिससे सामने वाले को समझने में सरलता होती है। इसलिए कम से कम अपने जीवन को ऐसा तो बना लो कि अपने बच्चों के लिए आदर्श हो जाओ, अन्यथा जीवन बीत जाता है और बच्चों को हम दूसरे के आदर्श बताते रहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि नारद जी का चरित्र क्या है, नारद जी कैसे नारद जी बने। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। मित्रों, आप जिस किसी देवी देवता की उपासना करते हैं, एक बार उनका नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, क्योंकि ये भी ईश्वर को याद करने का, उनका नाम लेने का, उनकी भक्ति करने की एक सरल विधि है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देवर्षि नारद जी की जीवन कथा। व्यास जी को विश्वास दिलाने के लिए नारद जी अपना ही दृष्टांत देते हैं, अपने पूर्व जीव जन्म की कथा सुनाते हैं, कथा श्रवण और सत्संग का फल बताते हैं। कथा सुनने से, संतों की सेवा करने से जीवन सुधरता है। मैं दासी पुत्र था, परंतु मैंने चार मास कन्हैया की कथा सुनी, मुझे सत्संग मिला तो मेरा जीवन दिव्य बना। कृष्ण कथा ही मेरे कृष्ण कथा से मेरा जीवन सुधरा। मैं दासी पुत्र था, आचार विचार का कुछ भी भान न था, परंतु मैंने कथा सुनी, मेरा जीवन पलट गया। यह मेरे सदगुरु की कृपा थी। व्यास जी नारद जी से कहते हैं, आपने अपने पूर्व जन्म की कथा सुनाओ। व्यास जी नारद जी से कहते हैं कि अपने पूर्व जन्म की कथा सुनाओ। नारद जी कहते हैं कि सुनो, मैं सात आठ वर्ष का बालक था कि मेरे बचपन में ही मेरे पिता की मृत्यु हो गई। मेरी माता दासी का काम करती, मैं भील बालकों के साथ खेलता था। मेरे पुण्यों का उदय हुआ। हम जिस गांव में रहते थे वहां घूमते फिरते साधु आए। गांव के लोगों ने उन्हें एक उस गांव में चतुर्मास ठहरने को कहा और कहा कि इस बालक को अप, आपकी सेवा में सौंपते हैं, यह पूजा के फूल लाने में आपकी सहायता करेगा, दूसरे काम भी करेगा। विधवा का बेटा है, प्रसाद भी आपके पास ही ले लेगा, क्योंकि अब वो दासी का काम करती थी, अब उसके पास भोजन कैसा है, है नहीं है, तो भाई आप इसके खाने पीने का इंतज़ाम कर देना, बस इतनी सी बात उन्होंने कही। मुझे संतों का केवल दर्शन ही नहीं, उस उनकी सेवा का भी लाभ मिला। जब किसी पुरुष की प्रत्यक्ष सेवा, जब तक किसी पुरुष की प्रत्यक्ष सेवा नहीं करो तब तक तन में और मन मन से वासना नहीं जाती, अंदर के विकार नहीं जाते। मेरे गुरुदेव सच्चे संत थे, प्रभु की भक्ति में रंगे थे। मुझे सच्चे संत की सेवा का लाभ मिला। पहले तो सच्चे संत के दर्शन मिलते नहीं, और दर्शन हो भी जाएं तब भी कई बार उनके प्रति सद्भाव नहीं जागता। यदि आपके मन में भावना शुद्ध नहीं है तो सच्चे संत मिलने के बाद भी आप नहीं पहचान पाएंगे। ये इनके कहने का यहाँ तात्पर्य है। <coughs> गुरुदेव अमानी थे, यानी कि जिसको हाँ, इसलिए उनको वो दूसरों को मान देते थे। उनके संग में मुझे भक्ति का रंग लगा, यानी कि अमानी मतलब उनको सम्मान चाहिए ऐसी आवश्यकता नहीं थी, वो सबको सम्मान देते थे। यहाँ कहने का तात्पर्य ये है। गुरु ने मेरा नाम हरिदास रखा। अब आप विचार करिए, सात आठ साल का बालक था, उसका कोई नामकरण नहीं हुआ था, जिसका जो मन करता था उस नाम से बुला लेता था, उस नाम से वो रिप्लाई भी करता था। लेकिन अब जो संत मिले उन्होंने उनका नाम हरिदास रख दिया है। सुखदेव जी ने जन्मते ही व्यास जी से कहा कि आपसे मेरा कोई संबंध नहीं है, आप मेरे पिता नहीं हैं, मेरे पिता तो प्रभु परमात्मा हैं, मुझे जाने दो। परंतु यह मार्ग सरल नहीं है, इस मार्ग को सामान्य मनुष्य अनुकरण कर सके ऐसा नहीं है। आसान मार्ग हो यह कि सबके साथ प्रेम करो, आसान मार्ग तो यह है कि सबके साथ प्रेम करो अथवा एक प्रभु के साथ प्रेम करो। आत्मा और परमात्मा एक है। गुरुदेव प्रेम की मूर्ति थे। गुरुजी ने के उठने से पहले मैं उठता था। गुरुजी की सेवा के समय में फूल, तुलसीदल आदि ले आता। मेरे गुरुजी दिन में दो बार कीर्तन करते थे, सवेरे ब्रह्मसूत्र की चर्चा करते थे, परंतु रात को रोज कृष्ण कथा, कृष्ण कीर्तन करते। कन्हैया उनको बहुत प्रिय था। मेरे गुरुदेव ने के इष्टदेव बालकृष्ण थे। ये ऋषि बाल स्वरूप की आराधना करते थे, परंतु बालक जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। बालकृष्ण जल्दी प्रेम करते हैं और जल्दी प्रसन्न होते हैं। कन्हैया का कोई भक्त उसे बुलाता है तो कन्हैया दौड़ कर आता है। मैं कीर्तन में जाता और कथा सुनता। मैं बहुत कम बोलता, बहुत बोलना संतों को अच्छा नहीं लगता। वाणी में शक्ति का खर्च मत करो, अर्थात कम बोलो या मौन रखो। मित्रों, जब हम बोलते हैं ना, कई बार ये दिखाने का प्रयास करते हैं मैं बहुत कुछ पता है, पर जब आप संतों के सानिध्य में हो, अपने गुरुजनों के सानिध्य में हो, तो आप कितने भी ऐसा लगता है कि बहुत बुद्धि है, उस समय आपको शांत रहना है, क्योंकि उस समय उनकी वाणी सुने ताकि कहाँ हमारे भीतर कमी है हम उनको दूर कर सकें। आगे बढ़ते हैं। सेवा करने वाले पर संत कृपा करते हैं, यह तीनों गुण नारद जी कहते हैं मुझ में थे। मैं तो कोल और भील बालकों से खेलता। एक दिन मैं कथा में गया, मेरे गुरु कृष्ण कथा का वर्णन करते थे। मैंने कथा में बाल लीला सुनी। छोटे छोटे बालक कन्हैया को बहुत प्यारे लगते हैं। कथा सुनकर प्रभु में के प्रति मेरा सद्भाव जागा। कृष्ण कथा में प्रेम जगा। कृष्ण कथा में गोपियों को, स्त्रियों को, बालकों को, सबको आनंद आता है। श्री कृष्ण की कथा एक ऐसी दिव्य कथा है कि यह सबको आनंद देती है। मुझे श्री कृष्ण कथा में ऐसा आनंद आने लगा कि मेरा खेलना छूट गया। इतना आनंद उनको सेवा में आता था, क्या बताओ, बच्चे तो खेलते ही रहते हैं, सात आठ साल का बच्चा तो अच्छे से खेलता, पर अब इनको खेलने में रुचि नहीं आती थी। तभी तो नारद, देवर्षि नारद बन पाए, ऐसे थोड़े कोई भी, क्योंकि और भी तो बच्चे खेलते थे, उनको नहीं मिलाना क्योंकि उनका वो स्थिति नहीं थी। तो ये कर्म होते हैं। श्री कृष्ण कथा में गुरुदेव पागल बने हैं। मनुष्य संसार के पीछे पागल बनते हैं और उस दशा में मुक्त नहीं हो सकते। भगवान के पीछे जीव पागल बने तो जीव और शिव एक होते हैं। अब देखिए यहाँ सब जगह श्री कृष्ण बाल कृष्ण की बात है, लेकिन जीव और शिव एक होते हैं। यहाँ ये नहीं कहा गया कि श्री कृष्ण एक होते हैं ना, जीव और शिव एक होते हैं। मतलब आप किसी भी नाम से उपासना करिए, कोई भी मस्तिष्क में रखिए, कोई अंतर नहीं पड़ता। स्वरूप एक का ध्यान करो और भले मंत्र कोई भी उच्चारण करो। मेरा, मैंने ऐसा अपने जीवन में किया, मैं आपको वही बता रही हूँ, क्योंकि हम जो करते हैं वही बताते हैं। मैं हनुमान जी की वो हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते वो दिमाग में श्री कृष्ण चल रहे हैं, वो चलते रहते हैं, कोई वो नहीं होता है। तो ये बात है, कभी ओम मस्तिष्क में चल रहे हैं, वो चलते रहते हैं। <coughs> संत की आंखें शुद्ध होती हैं, पवित्र होती हैं। संत आंखों से पाप नहीं करते। संत की आंखों में श्री कृष्ण विराजते हैं। संत तीन प्रकार के होते हैं। संत जिसकी ओर बार बार दृष्टिपात, संत तीन प्रकार से कृपा करते हैं। पढ़ने में थोड़ा गलती हो गई। संत तीन प्रकार से कृपा करते हैं। संत जिसकी ओर बार बार दृष्टिपात करते हैं उसका जीवन सुधरता है। माला फेरते जिस शिष्य को या, की याद आएगी उसका जीवन सुधरेगा। मेरे गुरुजी मुझे बार बार निहारते थे। गुरुजी कहते थे कि यह बालक बड़ा समझदार है। गुरुजी को आनंद होता है, वे बहुत प्रसन्न थे। <clears throat> यह जीव जातिहीन है परंतु कर्महीन नहीं है। जन्म से किसी की जाति नहीं होती। और हाँ, जन्मना जा, जन्मना जायते शूद्रा, यानी कि जन्म से हर व्यक्ति शूद्र होता है, क्योंकि मलमूत्र से बाहर आता तो शूद्र ही है। तो पर कर्म से उसका सब कुछ परिवर्तित हो जाता है, ये कहने का तात्पर्य है।
संत जिस पर प्रेम की दृष्टि डालते हैं उसका कल्याण होता है। एक दिन प्रसाद ले लेने के बाद मैं उनकी जूठी पत्तल उठा रहा था। मैं दासी पुत्र था, कहे बिना मुझे खाने को कौन देता। गुरुजी ने मुझसे मुझे इस प्रकार सेवा करते देखा। संत का हृदय पिघला। गुरुजी ने पूछा कि हरिदास, तुमने भोजन किया है? मैंने ना कहा। गुरुदेव को मुझ पर दया आई, यह बालक कितना समझदार है। गुरुदेव ने मुझे आज्ञा दी कि पत्तल में मैंने महाप्रसाद रखा है, उसे खाओ। मैं मैंने वह प्रसाद खाया। शास्त्र की आज्ञा है कि गुरुजी की आज्ञा के सिवाय उनका उच्चिष्ट नहीं खाना चाहिए। वैसे तो हमने संतों को अधिकांश देखा, क्योंकि मैं आजकल के जो संतों को देखती हूँ वहाँ भी देखती हूँ, जहाँ मैं आश्रम वगैरह में जाती हूँ, कि संत जूठा छोड़ते ही नहीं हैं, वो थाली तक धोके पी जाते हैं, ऐसी उनकी स्थिति होती है। और यदि उच्चिष्ट छोड़ा है तो कुछ सोचकर छोड़ा है तो कुछ अवस्था ऐसी होती है उसमें ये काम किया जाता है, अन्यथा सामान्यतः ये काम संत नहीं करते हैं। भोजन कभी थाली में नहीं छोड़ते हैं या कभी कहीं भी वो भोजन व्यर्थ नहीं गंवाते हैं। आगे बढ़ते हैं। संत जब कल्याण की भावना से प्रसाद देते हैं तो कल्याण होता है। संत हृदय पिघलने पर बुलाकर देते हैं। तब वे प्रसन्न हुए और मैं ऐसा मैंने माना। मैंने प्रसाद ग्रहण किया, मेरे सब पाप नष्ट हुए, मुझे भक्ति का रंग लगा, मुझे कृष्ण प्रेम का रंग लगा। उस दिन मैंने कीर्तन में उस दिन मैं कीर्तन में गया, मुझे नया अनुभव हुआ। कीर्तन में एक ऐसा निराला आनंद आया कि मैं आनंद में थई थई नाचने लगा। अति आनंद में देहाध्यास छूट जाता है, यानी कि देह में क्या हो रहा है वो छूट जाता है, बस मगन हो जाता है मनुष्य। कीर्तन भक्ति श्री कृष्ण को अतिशय प्रिय है। भक्ति का रंग मुझे उसी दिन लगा, मुझे श्री राधा कृष्ण का अनुभव हुआ। सुखदेव जी कहते हैं, नारद जी नारद व्यास जी को अपना आत्मचरित्र सुनाते हैं। मैं कम बोलता था, इसलिए मुझ पर संतों की कृपा हुई। सेवा में सावधान रहता था, संत सेवा में सद्भाव रखते हैं, परंतु गुरुदेव की मुझ पर विशेष कृपा हुई। मुझे वसुदेव गायत्री का मंत्र दिया। इससे पहले स्कंध में पहले स्कंध में पांचवें अध्याय का सैंतीसवां श्लोक यह वासुदेव गायत्री का मंत्र है। इस वासुदेव गायत्री का हमेशा जाप करो। नमो भगवते तुभ्यं वासुदेवाय धीमहि प्रद्युम्न प्रद्युम्नाय निरुद्धाय नमः संकर्षणाय च। अब ये और भी नाम दिए गए। प्रद्युम्न श्री कृष्ण का पुत्र के पुत्र का नाम था, निरुद्ध उनके पुत्र का नाम था, और संकर्षण बलदेव जी का नाम था, बलराम जी का नाम था। तो ये इन्होंने दिया है। अब मित्रों, गायत्री का अर्थ क्या है पहले वो जान लीजिए, क्योंकि गायत्री मंत्र अलग से भी है और ये वासुदेव गायत्री का मंत्र इन्होंने बताया है। तो गायत्री मंत्र जो है, गायत्री का अर्थ है गायन्ते त्रायति इति गायत्री, यानी कि गायन करने से त्रय माने रक्षा करे वो गायत्री है।
तो गायत्री मंत्र आप जब पढ़ते हैं उसका अर्थ जानिए, आपको पता चल जाएगा कि इसमें ऐसा कुछ नहीं है, पर बस फिर भी उसका गायन करने से रक्षा होती है, क्योंकि बस हमारी जो भावना बनती है ना वही हमारी रक्षा करने के लिए पर्याप्त होती है, इसलिए ऐसा कहा जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं। चार मास इसी प्रकार गुरुदेव की सेवा की। गुरुजी का वहाँ वह गांव छोड़कर जाने का दिन समीप आया। गुरुदेव जब चलने लगे तो यह सोचकर मुझे बहुत दुख हुआ। मैंने गुरुजी से कहा कि गुरुजी आप मुझे अपने साथ ले चलिए, मुझे मत छोड़िए, मैं आपकी शरण में आया हूँ, मैं आपका चौके में सोऊंगा, चौका यानी कि रसोई में सो जाऊंगा, मैं आपके नीच से नीच, छोटे से छोटे, यानी कि कोई भी काम आप बोलोगे मैं करूँगा, मुझे सेवा में साथ ले लो, मेरी उपेक्षा न करो। गुरुदेव ने विधाता का लेख पढ़कर मुझे कहा कि तू अपनी माता का ऋणानु ऋणानुबंधी पुत्र है, इस जन्म से तुझे इस जन्म से तुम्हें उनका ऋण चुकाना चाहिए, इसलिए माता का त्याग ना करना। तू यदि माता को छोड़कर आएगा तो तुझे दोबारा जन्म लेना पड़ेगा, तुम्हारी माता ही की आहें हमारे भजन में विक्षेप करेंगी, तुम घर में ही रहो, घर में रहकर भी प्रभु का भजन हो सकता है। नारद जी कहते हैं आपने तो कथा में कहा था कि प्रभु भजन में जो विघ्न करे उसका त्याग कर दो, प्रभु के भजन में जो साथ दे उसका ही संग करो, ईश्वर के ईश्वर के मार्ग में जो ले जाए वही सच्चा स्नेही है। मेरी माता जो मेरे भजन में विक्षेप करने वाली है, तो क्या मुझे अपनी माता का त्याग करना चाहिए? त्याग नहीं करना चाहिए। आप देखो कितना उल्टा हम कभी कभी पढ़ लेते हैं, नहीं रह गया, कभी कभी उल्टा हो जाता है। अब यहाँ ये क्यों माता को छोड़ने को मना करते हैं? क्योंकि वो माता के ऋणी थे। अब वो हो सकता है पिछले और किसी जन्मों का ऋण और रहा हो, क्योंकि पुत्र के रूप में बहुत सारे लोग आते हैं, कभी शत्रु भी आ जाते हैं, कभी मित्र आ जाते हैं, कभी ऋण लेने वाले आ जाते हैं, तो उस अनुसार सबका ऋण उतर जाए ऐसा कहा जाता है। इसलिए कहा कि माता की सेवा करो, वहीं तुम भजन करोगे तो तुम तब भी पार हो जाओगे। चलिए, तो हाँ, मेरी माता जो मेरे भजन में विक्षेप करने वाली है, तो क्या मुझे अपनी माता का त्याग नहीं करना चाहिए? संसारी माँ माँ पिता की यह इच्छा रहती है कि मेरा पुत्र विवाह करे, वंश की वृद्धि करे। उनको तो यह इच्छा नहीं होती कि हमारा पुत्र परमात्मा में तन्मय हो। मेरी माता मेरे भजन में विक्षेप करने वाली है। आपने कथा में एक दिन कहा था कि अपने स्नेही भी जो कथा में विक्षेप करने वाले हों, ऐसे स्नेहियों का भी त्याग कर दो। मीराबाई को लोगों ने बहुत त्रास दिया, तब मीराबाई ने घबराकर संत तुलसीदास को पत्र लिखा कि मैं तीन साल की थी तब से मैंने मेरे मैंने गिरधर गोपाल से विवाह किया है, ये मेरे संबंधी मुझे कष्ट देते हैं, मुझे क्या करना चाहिए। अब तुलसीदास जी राम भक्त थे, लेकिन मीराबाई उनसे सलाह ले रही हैं। अब एक बात यहाँ आपको और बता दूं, कि माता की जो सेवा करने की बात की और जो खैर जो सलाह अभी देंगे वो मैं आपको आगे बता दूँ, पहले वो पढ़ लेती हूँ, उसके बाद आपको स्पष्ट करती हूँ। तुलसीदास जी चित्रकूट से तुलसीदास जी ने चित्रकूट से पत्र लिखा कि कसौटी सोने की होती है, पीतल की नहीं, तुम्हारी यह कसौटी है। जाके प्रिय न राम वैदेही सो छोड़िए, कोटि बैरी सम जतपि परम स्नेही। वो कितना भी स्नेही उसको जाके प्रिय नहीं राम वैदेही, मतलब तुलसीदास जी अपने हिसाब से अपने अनुसार उत्तर देते हैं कि जिसको राम और वैदेही प्रिय ना हो वो कितने भी परम स्नेही हो उनको छोड़ देना चाहिए। लेकिन मीराबाई एक धनिक परिवार से थी, वहाँ किसी को धन का या किसी चीज़ का अभाव नहीं था, सब एक दूसरे के साथ मिलजुल के रहते थे। लेकिन हरिदास की माँ विधवा है, वो अकेली रहती हैं, इसलिए हरिदास को साथ देने को कहा है। ऐसा यहाँ स्पष्ट आप समझेंगे तो अच्छा होगा। नहीं कि जिसके साथ कोई आप उसको छोड़ के जाएंगे तो उसको समस्या नहीं होने वाली है, उसके पास और परिजन हैं, लेकिन माता उसकी अकेली है हरिदास की, इसलिए ऐसा कहा उनको। <coughs> जिसे सीताराम प्यारे ना लगे, जिसे राधा कृष्ण प्यारे ना लगे, ऐसे जो सगा भाई भी हो तो उसका संग छोड़ दो देना चाहिए। दुस्संग सर्वथा त्यागने योग्य है, दुस्संग सर्वथा त्याज्य। मीराबाई ने यह पत्र पढ़कर मेवाड़ का त्याग कर दिया और वृंदावन आ गई। भक्ति बढ़ानी है तो मीराबाई का चरित्र बार बार पढ़ो। संसारी माता पिता भी पुत्र को संसार का ही ज्ञान देते हैं। माता के संग में रहूंगा तो भजन में विक्षेप होगा। गुरुजी ने कहा तू तू माँ का त्याग करे, यह मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि माँ अकेली है इसलिए माँ का त्याग अच्छा नहीं लगता है। ठाकुर जी सब जानते हैं, तुम्हारी माता तुम्हारे भजन में विघ्न करेगी तो ठाकुर जी लीला करेंगे। संभव है कि तेरी माता को उठा लें अथवा तेरी माता की बुद्धि को भगवान सुधार देंगे। अब माँ अकेली है इसलिए माँ का साथ दो, कहने का तात्पर्य यही है। और यदि कुछ विक्षेप ज़्यादा होगा तो ईश्वर अपने हिसाब से करेंगे जो उनको करना है, तो तुम वो उसके विषय में मत सोचो क्योंकि तुम अभी बालक हो। घर में रहना, इस महामंत्र का जाप करना, माँ का अनादर नहीं करना। जप करने से प्रारब्ध बदलता है, जबकि धारा टूट टूटे नहीं, इसका ध्यान रखना। मैंने गुरुजी के गुरुजी से कहा आप जप करने को कहते हो मगर मैं अनपढ़ दासी पुत्र हूँ, मैं जप कैसे करूँगा, जप की गिनती कैसे करूँगा। गुरुदेव जी ने कहा जप करने का काम तुम करो और जप गिनने का काम श्री कृष्ण करेंगे। जब तुम करना, गिनने का कन्हैया। जो प्रेम से भगवान का स्मरण करते हैं उनसे के पीछे पीछे भगवान फिरता है। मेरे प्रभु को और कोई काम नहीं है। जगत की उत्पत्ति और संहार का काम माया को सौंप दिया है। परमात्मा ने के नाम का जो जाप करता है परमात्मा उससे उसके पीछे पीछे फिरते हैं। जब की गिनती नहीं करनी है। जब गिनोगे तो किसी को कहने में इसकी इच्छा होगी, किसी को जप की संख्या कहोगे तो थोड़ा पुण्य चला जाएगा, पुण्य का क्षय होगा। गुरुजी ने मुझे वासुदेव गायत्री का मंत्र वो क्या होता है ना, कभी कभी कुछ पढ़ते पढ़ते कुछ अपने आप को चीज़ें हो जाती हैं। हाँ, किसी को जप की संख्या कहोगे तो थोड़ा पुण्य चला जाएगा, पुण्य क्षय होगा। गुरुजी ने मुझे वासुदेव गायत्री गायत्री मंत्र का बत्तीस लाख जप करने को कहा। बत्तीस लाख जप होगा तो विधाता का लेख मिटेगा। बत्तीस लाख बार आप जप करेंगे, ऐसा गुरुजी ने कहा था। पाप का नाश होगा। बेटा इस मंत्र का सदा जाप करना। मंत्र का जाप करने से ईश्वर के साथ जीव का संबंध होता है। रुद्र से संबंध पहले होता है और इस, इसके बिना ब्रह्म के साथ संबंध नहीं होता। फिर ब्रह्म साक्षात्कार होता है। रोज यही भावना रखना कि श्री कृष्ण मेरे साथ ही हैं, श्री कृष्ण प्रेम स्वरूप हैं, तेरा कल्याण करेंगे। बेटा तू बाल कृष्ण का ध्यान करना। श्री कृष्ण का बाल स्वरूप अति मनोहर है। बालक को थोड़ा सा दो तो भी वह राजी होता है, इसलिए गुरुदेव बाल उपासना, गुरुदेव ने बाल उपासना की, बाल स्वरूप का ध्यान करने की आज्ञा दी। भावना से बाल स्वरूप का ध्यान करो। मेरे गुरुजी मुझे छोड़कर चले गए, मुझे अति दुख हुआ। पूर्व जन्म के गुरु का नाम लेते ही नारद जी रोने लगे। अब नारद जी वृत्तांत सुनाते सुनाते उनको आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो रोने लग जाते हैं। उनको लगता है कि गुरुजी तब छोड़ के चले गए थे, लेकिन आगे क्या होता है। <coughs> मित्रों, आप एक बात समझ लीजिए, आपको कुछ नहीं पता है, कुछ नहीं आता है ना, बस अपने मन में ये भावना करिए कि ईश्वर सदा आपके साथ हैं, वो सदैव आपके साथ रहते हैं। बस आप ये महसूस करेंगे, आपको ये आभास होगा ना, वो हमेशा आपको अपने साथ ऐसा लगेंगे। आप बोलेंगे कि ईश्वर को कोई और काम नहीं है क्या? आपके ईश्वर को कोई काम नहीं, क्योंकि ईश्वर के अनेकों स्वरूप हैं, पर वो आपका वाला आपके साथ सदा रहेंगे। ये ऐसी बात है, क्योंकि मैं तो हमेशा ऐसा ही मुझे लगता है और मुझे हमेशा ऐसा ही आभास होता है। सच्चे सदगुरु को सदगुरु को कोई स्वार्थ नहीं होता है। मेरा निश्चय, मैंने निश्चय किया और जप शुरू किया। मैं सतत जप करता रहा, जप किए बिना मुझे चैन नहीं आता। घूमते फिरते और स्वप्न में भी जप करता था। सैया पर सोने से पहले हमेशा जप करो, जप की धारा ना टूटे। एक वर्ष तक वाणी से जप करना, तीन वर्ष तक कंठ से जप करना, तीन वर्ष के बाद मन में जप होता है, इसके बाद अजपा जप होता है। इसका मतलब क्या है, एक वर्ष आप मन वाणी से यानी कि बोल के जप करो कि जो भी जाप करना है, जैसे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवाय, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायण वासुदेवाय। उस समय आप माला लोगे तो भी चलेगा, पर माला की ये कितनी माला की वो गिनती मत करो, क्योंकि माला हमारे काम को रोक देती है और एकाग्र होने में सहायता देती देती है। क्योंकि आरंभ में कहा जाता है मंत्र मूली मंत्र मूर्ति माला तीन मकार का प्रयोग करना चाहिए जब आप जाप आरंभ कर रहे हैं। पर धीरे धीरे जब आपका अभ्यास हो जाए तो मन में जाप चलता रहेगा, उसके बाद वो निरंतर चलता है। आप जाप करते करते सो जाओगे, नींद में भी चलता रहेगा और सुबह उठोगे तब भी वही जाप चल रहा होगा। तो इसको अजपा जप यानी कि निरंतर चिरंतर चलने वाला जाप हो जाता है और ये आपका ईश्वर से साक्षात्कार करने में सरलता देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। माँ को यह रुचता ना था, फिर भी मैंने बारह वर्ष तक बारह वर्ष तक सोलह अक्षरी महामंत्र का जाप किया। मनुष्य जप करते हुए छल कपट बहुत करते हैं, इसी से उनके पुण्यों का नाश होता है। माँ की बुद्धि भगवान बदल देंगे यह सोचकर माँ को मैंने कभी कुछ ना कहा, क्योंकि गुरुजी कह के गए थे कि माँ की बुद्धि ईश्वर बदल देंगे तो तुम्हें उसकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। मैंने अपनी माता का कभी अनादर नहीं किया। उसके बाद माता का एक दिन गौशाला में गई और वहाँ उनको सर्प ने काट लिया। सूत जी सावधान करते हैं, सर्प अपराधी को काटता है। माता ने शरीर का त्याग किया, प्रभु ने कृपा की। अनुग्रह मन्यमान अनुग्रहम मन्यमानः। मैंने माता की मैंने माना कि मेरे भगवान का मुझ पर अनुग्रह हुआ है। माता जी ने देह का माता जी के देह का अंतिम संस्कार किया, मुझे आनंद हुआ। मैं मातृ ऋण से मुक्त हुआ। घर में जो कुछ रखा था मैंने माता के काम में ले लिया। मुझे प्रभु में श्रद्धा थी, अतः मैंने कुछ संग्रह नहीं किया। जन्म से पहले मेरे लिए माता ने के स्तन में दूध देने वाला दयालु भगवान मेरे पोषण का भी व्यवस्था करेगा, वह क्यों ना करेगा। परमात्मा विश्वंभर है। मैंने अपने भगवान का मैं अपने भगवान का हूँ तो क्या भगवान मेरा पोषण नहीं करेंगे? मैंने कुछ नहीं लिया। पहने हुए कपड़ों के साथ मैंने गृह त्याग किया। जिसका जीवन केवल ईश्वर के लिए है वह कभी भी संग्रह नहीं करेगा। भगवान नास्तिक का भी पोषण करता है। नास्तिक कहता है मैं ईश्वर को नहीं मानता, परंतु परमात्मा कहता है कि बेटा तू मुझे नहीं मानता, मगर मैं तो तुझे मानता हूँ, उसका क्या होगा? जीव भले अज्ञान में जो चाहे वो बोले, मगर ठाकुर जी कहते हैं कि तू भगवान का अंश है। जो ईश्वर का नियम पालन नहीं, जो नियम नहीं, जो ईश्वर का नियम पालता नहीं, धर्म को जो मानता नहीं, ऐसे नास्तिक का भी भगवान पोषण करते हैं। क्या कन्हैया मेरा पोषण नहीं करेगा? मैंने कभी भीख नहीं मांगी, मगर अपने प्रभु की कृपा से मैं कभी भूखा न रहा। मैंने किसी चीज़ का संग्रह नहीं किया, परंतु मेरे भगवान ने किसी दिन मुझे भूखा नहीं रखा। भगव भगवत स्मरण करना करता मैं फिरता था। बारह वर्षों तक मैंने अनेकों तीर्थों का भ्रमण किया। इसके बाद मैं घूमता फिरता गंगा के तट पर पहुंचा, गंगा स्नान किया। इसके बाद एक पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर जाप करता था। जप ध्यान में ध्यान से करता था। गुरुदेव ने आज्ञा की थी कि खूब जप करना, मैंने जप नहीं छोड़ा। गुरुजी ने कहा था कि प्रभु दर्शन में भी दर्शन दें तो भी जप नहीं छोड़ना। गंगा किनारे बारह वर्ष रहा। चौबीस साल से भावना करता था कि कन्हैया मेरे साथ हैं, मेरे पूर्व जन्म के पाप बहुत होंगे, इसलिए प्रभु ने दर्शन नहीं, प्रभु के दर्शन नहीं हो रहे हैं। परंतु श्रद्धा संपूर्ण थी, इस कारण एक दिन प्रभु मुझे दर्शन अवश्य देंगे। भा, भा, भावना में भाव से मुझे श्री कृष्ण दिखते थे, मगर मुझे बालकृष्ण के प्रत्यक्ष दर्शन नहीं हो रहे थे। अब कहा ना, भावना बनाए रखिए, कभी ना कभी कुछ ना कुछ होगा। और भावना जब अच्छी होती है ना तो और विचार नहीं आते, और और विचारों से मुक्त होना ही आपको सही मार्ग पर ले जाता है, इसलिए भावना बनाए रखिए। अपने श्री कृष्ण का मुझे प्रत्यक्ष दर्शन करना था। मुझे लगा कि श्री कृष्ण मुझे कब अपनाएंगे, कब मुझे मिलेंगे। मुझे श्री कृष्ण दर्शन की तीव्र इच्छा जगी। क्या है कि क्या क्या ही अच्छा हो कि मुझे श्री कृष्ण की झांकी हो। मेरा लाला मेरे लाला ने कृपा की। एक दिन ध्यान में मुझे सुंदर नीला आकाश दिखा। प्रकाश को मैं प्रकाश को देख मैं जप करता था। वहाँ प्रकाश में प्रकाश में से बालकृष्ण का स्वरूप प्रकट हुआ। मुझे बालकृष्ण के मनोहर स्वरूप की झांकी हुई। मेरे कृष्ण ने कस्तूरी का तिलक लगाया था। वक्षस्थल पर कौस्तुभ मणि की माला धारण की थी। नाक में मोती था। आंखें प्रेम से भरी थी। मुझे जो आनंद हुआ उसका वर्णन करने की शक्ति सरस्वती में भी नहीं है। मुझे हुआ कि मैं दौड़ता जाऊं और श्री कृष्ण के चरणों में वंदन करूं। मैं जैसे ही वंदन करने गया तो श्री कृष्ण अंतर्ध्यान हो गए। मुझे लगा मेरा श्री कृष्ण मुझे छोड़कर चला गया। वहाँ मुझे आकाशवाणी से आज्ञा मिली कि तेरे मन में सूक्ष्म वासना रही है, जिसके मन में सूक्ष्म वासना रही हो ऐसी ऐसे योगी को मैं दर्शन नहीं देता। इस जन्म में अब मेरा दर्शन तुझे नहीं होगा। यूँ तो तेरी भक्ति से प्रसन्न हूँ, तेरे प्रेम को भक्ति को पुष्ट करने के लिए तुम्हें दर्शन दिया है, परंतु तुमको अभी एक जन्म और लेना होगा। अभी तेरे बहुत से जप बाकी हैं, अगले जन्म में तुझे मेरा दर्शन होगा। दृष्टि और मन को सुधार, सतत विचार कर कि मैं तेरे साथ हूँ। जीवन के अंतिम श्वास तक करना। भजन बिना भोजन पाप है। सत्संग की समाप्ति नहीं हुआ करती। जिस दिन जीव की समाप्ति उसी दिन सत्कर्म की समाप्ति। इसके बाद सत्कर्म की सत्संग और हाँ, यहाँ मैंने सत, सत्संग पढ़ा था, सत्कर्म की समाप्ति नहीं होती। यहाँ लिखा है सत्कर्म की समाप्ति नहीं हुआ करती। जिस दिन जीव की समाप्ति उसी दिन सत्कर्म की समाप्ति। इसके बाद मैं गंगा किनारे रहा। मरने से पहले मुझे अनुभव होने लगा कि इस शरीर से मैं अलग हूँ। जड़ चेतन की ग्रंथि छूट गई। जड़ और चेतन की शरीर और आत्मा की जड़ को, आत्मा की जो जड़ की गांठ लगी है, यह गांठ भक्ति के बिना नहीं छूटती। शरीर से आत्मा जुदा है, यह सब जानते हैं, पर उसका अनुभव कौन करता है। मित्रों, यहाँ इनका कहने का तात्पर्य ये है कि कहीं थोड़ी सी वासना यदि रह जाए तो ईश्वर का दर्शन नहीं होता है। और आप ये देख लीजिए कि श्री कृष्ण की भक्ति कर रहे हैं, लेकिन ये गंगा किनारे हैं, जमुना घाट पे नहीं है, जमुना किनारे नहीं है। और दूसरी बात, अगले जन्म में जब नारद बनते हैं तो ये नारायण नारायण का जाप करते हैं। अर्थात कहा ना किसी का भी जाप करिए, अपने इष्ट को याद करिए, बस ये एक भक्ति का रस लगाने की विधि बताई है। ज्ञान का अनुभव भक्ति से होता है। संत तुकाराम महाराज कहते हैं कि मैंने अपनी आंखों से अपना मरण देखा है, आप अपने आत्मस्वरूप को निहारा है। मन ईश्वर में लगा हो और ईश्वर स्मरण करते करते शरीर छूट जाए तो मुक्ति मिलती है। मन तो ईश्वर का स्मरण कर, कराने के लिए जप वगैरह कोई साधन नहीं है। जब जीभ जीभ से जप करो तभी मन से स्मरण करना ही चाहिए, वरना वो माला तो कर में फिरे, जीभ फिरे मुखमाई और मनुआ तो दौदिसी फिरे, ये तो सुमिरन नहीं वाली स्थिति बन जाती है। इसलिए जब आप जाप करते हो तो स्वरूप आपके मस्तिष्क में, आपके अंदर वो चलना चाहिए, ऐसा इनका कहने का तात्पर्य है। सारा जीवन जिसके पीछे गया होगा अंतकाल में वही याद आएगा। अंतकाल राम ध्यान में नहीं आते, क्योंकि जीवन भर जो किया है वही याद आता है। अंतकाल तक मेरा जप चलता रहा, जप की पूर्णाहुति नहीं होती, भजन की समाप्ति नहीं होती, शरीर की समाप्ति के साथ ही भजन की समाप्ति है। अतः जीवन के अंत तक भजन करना चाहिए। अंतकाल में राधा कृष्ण का चिंतन करते हुए मैंने शरीर का त्याग किया। अपनी मृत्यु मैंने प्रत्यक्ष देखी, मुझे मृत्यु का कष्ट नहीं हुआ। इसके बाद मैं ब्रह्मा जी के यहाँ जन्मा। पूर्व जन्म के कर्मों का फल मुझे इस जन्म में मिला। मेरा नाम नारद रखा गया। पूर्व जन्म के किए गए भजन से मेरा मन स्थिर हुआ है। मेरा मन संसार की ओर जाता ही नहीं। अब मेरा मन चंचल नहीं होता है। अब तो मैं सतत परमात्मा का दर्शन करता हूँ। एक दिन मैं गोलोक धाम में गया, जहाँ सतत रासलीला होती है। वहाँ श्री राधा कृष्ण का मुझे दर्शन हुआ। मैं कीर्तन में तन्मय हुआ। श्री कृष्ण कीर्तन में मुझे अति आनंद हुआ। प्रसन्न होकर राधा जी ने मेरे प्रभु से आग्रह किया कि नारद जी को प्रसाद दें। श्री कृष्ण ने मुझे प्रसाद दिया। व्यास जी ने पूछा, प्रसाद में प्रभु ने तुम्हें क्या दिया? नारद जी ने कहा, प्रसाद में प्रभु ने मुझे यह तंबूरा दिया। प्रभु ने मुझसे कहा, कृष्ण कीर्तन करते करते जगत में भ्रमण करो और मुझसे अलग हुए अधिकारियों, अधिकारी जीवों को हमारे पास लाओ। संसार प्रवाह में बहते बहते जीवों की हमारी, जीवों को हमारी ओर लाओ।
भगवान को कीर्तन भक्ति अतिशय प्रिय है। वीणा लिए मैं जगत भर में भ्रमण करता हूँ, नाद से नाद के साथ कीर्तन करता हूँ। अधिकारी जीवन को यह कोई योग्य चेला या शिष्य मिले तो प्रभु तो उसे प्रभु के धाम में ले जाता हूँ। नहीं, कोई अच्छा शिष्य मिल गया भाई जो कुछ कर रहा है तो उसको प्रभु के धाम ले जाता हूँ। अब आप सोचिए कि कहाँ वो हरिदास एक भील बच्चों के साथ खेलने वाला बालक दासी पुत्र, पर उसका चुनाव हुआ ऐसे काम के लिए, उसने सेवा की और उस जन्म में उसने खूब तपस्या की और अगले जन्म में नारद भक्ति मार्ग के दृष्टा बन गए। और मित्रों, जो हमेशा नारायण नारायण का जाप करते रहते हैं, आप जाप नारायण का करते हैं, पर बात वही है, कहा ना किसी का भी जाप करो पर जाप करो। मुझे रास्ते में ध्रुव मिला, उसको मैंने, मैं उसको प्रभु के पास ले गया। अब कथा आपने ध्रुव की यदि सुनी हो तो उसमें कहा जाता है कि ध्रुव को जब, ध्रुव जब घर से निकला तो नारद जी मिलते हैं और उसको रास्ता बताते हैं कि भाई ऐसा ऐसा कर हो जाएगा। और वही वाली बात है कि जो मिल जाता है। मुझे प्रहलाद जी मिले तो उनको भी प्रभु के पास ले गया। ऐसे भक्त मिले उन्हें तो मैं प्रभु के पास ले गया। जो कोई भक्त मिलते हैं उनको प्रभु के पास ले जाता हूँ। सत्संग में मैंने भागवत कथा सुनी, श्री कृष्ण की कथा सुनी, फिर मैंने कीर्तन किया और प्रेम लता को पुष्ट किया। अब तो जब मैं इच्छा करूँगा तब कन्हैया मुझे झांकी देता है, मैंने तब दर्शन हो जाते हैं। मेरे साथ कन्हैया नाचता है। संत नामदेव महाराज जब कीर्तन करते थे उस समय विट्ठल नाथ जी नाथ जी नाचते थे। संत नामदेव बहुत पुराने नहीं हैं, अभी कुछ मुझे समय का याद नहीं है, पर हाँ 300-400 साल पुराने होंगे, 400-500 साल पुराने होंगे, उससे ज़्यादा नहीं है। और वो जब कहते हैं, ऐसा वर्णन मिलता है कि जब वो कथा कीर्तन करते थे तो श्री कृष्ण नाचते थे। मैं अपने ठाकुर जी का काम करता हूँ इसलिए उनको अतिशय प्रिय लगता हूँ। कीर्तन में संसार का भान भूले तो आनंद आए। कीर्तन में तन्मय हुआ मनुष्य संसार को भूलता है। कीर्तन से संसार संबंध छूटता है और प्रभु के साथ संबंध बंधता है। सी संसार का ध्यान छोड़ने का प्रयत्न करो। कीर्तन में आनंद कब आता है? जब जीभ से प्रभु का कीर्तन, मन से उसका चिंतन करेंगे और दृष्टि से उनके स्वरूप को देखेंगे तभी आनंद आएगा। कलयुग में नाम कीर्तन करने से पाप जलते हैं, हृदय शुद्ध होता है, परमात्मा हृदय में समाता है, परमात्मा की प्राप्ति होती है। अतः कीर्तन, अतः कथा में कीर्तन होना चाहिए। कीर्तन बिना कथा परिपूर्ण नहीं होती। कलयुग में स्वरूप सेवा जल्दी नहीं फलती, स्मरण सेवा अर्थात नाम सेवा तुरंत फलती है। हे व्यास जी, इस सब का मूल सत्संग है। सत्संग कि यह बड़ी महिमा है, जो सत्संग करता है वही संत बनता है। श्री कृष्ण कथा से मेरा जीवन सुधरा है। श्री कृष्ण कथा सुनकर मुझे सच्चा जीवन मिला है। कथा सुनकर वैराग्य करो और स्वभाव को सुधारो। संयम बढ़ाकर ज़्यादा भजन करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। नारद जी व्यास जी से कहते हैं, आप मुझे जो मान देते हैं यह सत्संग का मान है। सत्संग से ही मैं मान के योग्य हुआ। भील बालकों के साथ आवारा घूमने वाला मैं सत्संग से देवर्षि नारद बना हूँ। मित्रों, अगला अंक हम पढ़ेंगे श्री, अगला जो उसका अंक हम होगा श्री भागवत के अधिकारी विशेषकर संसारी। अभी संसारी अधिकारी कैसे वो अगले अंक में हम पढ़ेंगे। अब मित्रों एक बात जान लीजिए, कोई भी व्यक्ति ईश्वर का भक्त बन सकता है। बस इस जन्म से आप आरंभ करेंगे, इस जन्म में नहीं किसी जन्म में जाके तो हो ही जाएगा। क्योंकि ध्रुव पर जब छः महीने की अवस्था में ईश्वर ने कृपा की, यानी कि छः महीने में ही, मतलब जब ध्रुव तपस्या करने निकले तो छः महीने उन्होंने ध्यान किया और उनको ईश्वर के दर्शन हो गए। तो ध्रुव ने एक प्रश्न किया कि आप लोग ये कहते हैं, साधु सन्यासी कहते हैं कि आप जन्मों तपस्या करते हैं लोग, तब आपके दर्शन होते हैं, क्या मैं बालक हूँ इसलिए आपकी विशेष कृपा मुझ पर हुई है? तो ईश्वर कहते हैं कि वो पीछे जो पहाड़ देख रहे हो ना हड्डियों का, वो तुम्हारी हड्डियां हैं सारी। तुमने इतने जन्म तपस्या की है और वो समय बीत गया, पिछले जन्म में बस तुम्हारी मुक्ति होने ही वाली थी, तुम्हें दर्शन होने ही वाले थे, छः महीने बचे थे, उससे पहले तुम्हारी मृत्यु हो गई, तो इस बार छः महीने होते ही तुम्हारे दर्शन मिल गए। कि मित्रों, सतमार्ग एक ऐसा मार्ग है कि यहाँ जितना करते हो ना, अगले जन्म में हम उसके आगे बढ़ते हैं, हमें जीरो से शुरुआत नहीं करनी पड़ती। इसलिए भक्ति करनी आवश्यक है और ये सबको करनी चाहिए। ये अंक कैसा अवश्य लगा वो अवश्य बताइएगा। धन्यवाद। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण। धन्यवाद। वंदे मातरम मित्रों।